हाय फ्रेंड्स, आज एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन एक किसी सोसाइटी के चेयरमैन ने मुझे पूछा और मुझे लगा कि ये चीज़ आपके साथ शेयर किया जाए। चेयरमैन साहब का कहना था कि कोई, अम, flat owner या तो apartment owner maintenance चार्ज नहीं भरता है तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। अभी तक मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, आ, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए आपके दोस्तों के साथ। तो लीजिए चलो शुरू करते हैं हम द क्वेश्चन कि अगर apartment या तो flat owner maintenance चार्ज नहीं भरता है तो क्या करना चाहिए। देखो, maintenance चार्ज ऐसी चीज़ है कि कॉमन फैसिलिटी को यूटिलाइज करते हैं, उसके लिए जो खर्चा आता है वो खर्चे को अपने हिसाब से जो एजीएम में डिसाइड किया है कि पर स्क्वायर फीट के हिसाब से या लमसम के हिसाब से या what ever the methods जो मैंने पहले वीडियो में ऑलरेडी बता दिया है कैसे maintenance चार्ज कर के कैलकुलेट करते हैं। जो अमाउंट डिसाइड किया है वो हर एक मेंबर को देना ही पड़ेगा, ज़रूरी है। इवन दो कई बार मुझे क्वेश्चन आता है कि क्या मेरा flat खाली है तो मुझे maintenance देना पड़ेगा। हाँ जी, आपको देना ही पड़ेगा because it is a common facility है और उसको यूटिलाइज आप चाहे घर में रहते हैं या नहीं रहते हैं तो आपको maintenance चार्जेस देना ही पड़ेगा। दूसरा किसी का आया था जो मैंने पहले वीडियो में बताया कि अगर, अ, टेनेंट है, करीब किराएदार है, तो यस उसको टेन परसेंट maintenance चार्जेस ज़्यादा देना ही पड़ेगा as per the rules. But अगर कोई maintenance चार्ज देता ही नहीं है तो what we have to do. तो maintenance चार्ज अगर नहीं देता है as defined in the AGM कि आपको कौन से मीन हर मंथ देना है, हर क्वार्टरली देना है, या तो सिक्स मंथ देना है या तो ईयरली देना है, तो जिस हिसाब से अगर जिसको सूटेबल है उसके हिसाब से maintenance Cost में देना ही पड़ेगा। देना नहीं देता है तो देन डिसाइड कि अगर वो मंथली नहीं दिया तो दो महीने अगर नहीं दिया तो, अ, उसके बाद उसके साथ टेलीफोनिक बात कीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको मीन्स सॉल्यूशन कीजिए। अगर वो तीसरे मंथ भी नहीं देता है तो then you have to give a notice that you have not paid या maintenance charges as per our AGM. Secondly, फिर भी अगर वो maintenance Cost कोई जेन्युइन रीज़न नहीं है और फिर भी इंटेंशनली वो, अ, maintenance चार्जेस नहीं देता है, then you have to again serve our notice for a ten days कि you have to pay as per this thing. Even though as per AGM decide किया गया है कि अगर आपने लेट किया तो टेन परसेंट या ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट के साथ उसको देना पड़ेगा या तो कुछ फाइन के साथ maintenance Cost देना पड़ेगा।
फिर भी अगर वो मेंटेनेंस Cost अगर समझो कि छः महीने तक नहीं देता है तो then you have to take a legal advice और लीगल एडवाइस लेके आप उसको कर सकते हैं। लेकिन वो सेक्रेटरी साहब ने मुझे बताया कि क्या मैं उसकी एम्यूनिटीज़ या कुछ हम बंद कर सकते हैं जो मीन्स दैट कि हम आपने मेंटेनेंस Cost नहीं किया है। तो सीधा सवाल है कि जो वाटर सप्लाई और इलेक्ट्रिसिटी है वो हमारी नेसेसिटी है और उसको हम कट नहीं कर सकते, राइट। लेकिन हाँ, कॉमन जैसे जिम है, आपका स्विमिंग पूल है, या तो दूसरी मीन्स आपको क्लब हाउस है, इसमें आप उसकी एंटर रिस्ट्रिक्शन कर सकते हैं उनको। लेकिन जो नेसेसरी मीन्स चीज़ है, जो वाटर सप्लाई है, इलेक्ट्रिसिटी, हम आप उनका कट नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपको लिफ्ट वॉचमैन है तो आप उनका लिफ्ट में आने जाने का रिस्ट्रिक्शन कर सकते हैं। इवन दो कुछ चीज़ ऐसी है कि इंडिविजुअली उसके साथ हम उसको नोटिस तो सर्व कर दिया, लीगल नोटिस भी सर्व कर दिया, अगर भी देते नहीं है तो कुछ फैसिलिटी आप कट डाउन करके, इवन दो दूसरा तरीका है कि आपका कॉमन जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें दीजिए, डिफ़ॉल्टर का लिस्ट दीजिए और कब से नहीं पेमेंट किया है वो उसको शेयर कीजिए, अब आपके नोटिस बोर्ड के ऊपर डिस्प्ले कीजिए फ्रिक्वेंटली, और आप उस हिसाब से आप उससे प्रेशर बना के वो चार्ज ले सकते हो। इवन दो आप वो चार्ज नहीं देता है तो then you take a legal advice and based on legal advice you can shoot a file to recover the maintenance along with the security, along with the interest and also the legal charges. मैं लीगल एडवाइजर नहीं हूँ, इसलिए लीगल एडवोकेट क्या बोलता है, क्या सलाह देता है, मैं उसको डिस्प्ले नहीं करूँगा। But definitely we can shoot a file and we can recover the maintenance cost along with the interest, along with the legal charges what we have occurred. So thank you दोस्तों, आपने आपको अगर ये पसंद आया तो लोगों के साथ शेयर कीजिए। और एक सवाल मुझे काफ़ी लोगों ने पूछा है, इवन दो सेक्रेटरी साहब ने पूछा है, इसलिए मैंने देखा, मीन्स मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपके उस उसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो ड्रॉप बॉक्स में मुझे क्वेश्चन पूछिए। I will try my level best to give you answer. Thank you very much.